भारत और दक्षिन अफ्रीका के बीच खेले जा रहे तीसरे टेस्ट मैच में भारत की पहली पारी पहले देन ही सिमट गई दक्षिन अफ्रीका के गेंदबाजों ने कहर बरपाते हुए सितारों से सजी टीम इंडिया की बल्लेबाजी को मात्र 187 रनों पर धेर कर दिया भारत की तरफ से कप्तान विराट कोहली और चेतेश्वर पुजारा को छोड़ कर कोई भी बल्लेबाज बड़ी पारी नहीं खेल सका और टीम को इसका खामिया जा भोगतना पड़ा कोहली ने 54 और पुजारा ने 50 रन बनाए दक्षिन अफरिका की तरफ से कगी सो रबाडा ने 3 पुजारा ने पारी को संभालने की कोशिश की और दोनों ने टीम को संकट से उबारा इस दोरान कोहली को कई जीव नदान भी मिले दोनों बल्ले बाजों ने तीसरे विकेट के लिए 84 रनों की साज़ेदारी की इसी बीच कोहली ने अपना अर्धशतक भी पूरा किया हाला कि अर्धशतक लगाते ही कोहली 54 रन बना कर आउट हो गए कोहली के आउट होने के बाद रहाने नौ भी कुछ खास नहीं कर सके और वो भी चाओथे विकेट के रूप में चलते बने इसके बाद तो विकेटों का पत जड़लत गया और टीम इंडिया ने 144 के स्कोर पर तीन विकेट खोई 144 पर भारत ने पुजारा पचास पार्थिव दो और पंड्या शुन्य के विकेट खोई आकिर में भारत में भुवनेश्वर कुमार के 30 रनों की बदौलत टीम किसी तरह 187 के स्कोर तक पहुँची अंत में दक्षिन अफ्रीका ने भुवी को आउट कर भारत की पारी को समेच दिया हम आपको बताना चाहते हैं कि दूसरी इनिंग में साउथ अफ्रिका का छे रन पर एक विकेट गिर चुका है अब देखना यह होगा कि क्या कल भारत कम बैक करता है या तीसरा टेस्ट मैच भी भारत की हाथ से निकल जाएगा फिलाल आज के लिए बस इतना ही अगर आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस पर लाइक का बटन जरूर दबाएं और इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा शेयर करें और इस चानल को सब्सक्राइब करना ना भूले शुक्रिया